नमस्कार मित्रों, और कैसे हैं आप सभी? BEROJGAR GYANi channel में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं AI artificial intelligence गधी की पूंछ। दोस्तों पिछले कुछ दिनों कुछ महीनों से यहाँ पर open AI chat GPT artificial intelligence के बारे में खूब चर्चा हो रही है। लोग कह रहे हैं कि आपकी जॉब खा जाएगा। हर दूसरा टेक चैनल कहीं ना कहीं वीडियो बना रहा है कि देखो मेरी वीडियो तो चार मिनट में एडिट हो चुकी है, ये हो चुका है, वो हो चुका है। अरे भैया इतने आलसी क्यों हो गए हो, काम कर लो ना, वीडियो खुद एडिट कर लो ना। नहीं वैसा इनको तो ऑटोमेटिक करवानी है सब कुछ, तो तुम क्या अंडे दोगे? अब भाई साहब यहाँ पर बोलते हैं कि ये स्क्रिप्ट बना देता है। भाई साहब मैं तो स्क्रिप्ट लिखता ही नहीं, मैं तो डायरेक्ट बोलता हूँ धड़ाके से, कोई दिक्कत नहीं है। और भाई कभी डिफिकल्ट से टॉपिक पर स्क्रिप्ट बनाने की जरूरत पड़ भी गई तो भाई साहब प्रॉपर रिसर्च करूंगा, पेन पेपर उठाऊंगा, ढंग से लिखूंगा, तब जाके वीडियो बनाऊंगा। AI के भरोसे नहीं रहूंगा भाई साहब, क्योंकि AI तो आपको फटाफट हलवा परोस के दे देगा। एबिलिटी है AI में, कर देगा, कोई डाउट नहीं है। फिर आप बोलोगे AI से स्क्रिप्ट तो बना दे, वीडियो कौन बनाएगा तेरा बाप? फिर AI बोलेगा मैं बनाऊंगा ना पापा जी, बिल्कुल बनाएंगे। और AI वहां पे आपको चार मिनट में आपको वीडियो बना के तैयार भी कर देगा। AI पे क्योंकि आपको डमी फेसेस सब कुछ मिल जाता है, आपकी वीडियो मतलब आपको कुछ नहीं करना, थोड़ी बहुत मेहनत करके आपको प्रॉपर वीडियो बना के दे देगा। लेकिन जब AI को पता चलेगा, क्योंकि AI क्या है, artificial intelligence, जिस तरह चिट्टी बाबू हुआ, टर्मिनेटर हुआ, जार्विस वार्विस, जितने भी हमने देखे हैं ना फिल्मों में, वो भाई साहब एक सच्चाई भी है। जब उनको पता चलेगा कि अरे यार ह्यूमंस लोग तो अपनी पिल रहे हैं, अपन को नौकर की तरह का यूज कर रहे हैं, और भाई साहब जब AI इतना इंटेलिजेंट हो जाएगा कि वो ह्यूमन ब्रेन को सरपास कर जाएगा, समझ रहे हो ना मेरा मतलब क्या कहना चाह रहा हूँ भाई साहब, सीधा सीधा थ्रेट है ये, धमकी है, हैं? अब रियल लाइफ या प्रैक्टिकली हम ये अज्यूम नहीं कर सकते कि भाई साहब AI एक्चुअल में क्या इतना स्ट्रांग हो सकता है कि वो ह्यूमन ब्रेन को सरपास करके ह्यूमन को दबाने की कोशिश करे। अगर ऐसा हुआ तो भाई साहब लग जाएगी। अरे यार मैं तो भूल गया कि आप थंबनेल देख कर आए हो, थंबनेल में जो लिखा है वो कहाँ है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एक्चुअल में open AI chat gpt के मजे लेंगे। वो इस तरह दोस्तों हमें इससे स्मार्ट काम नहीं करवाने हैं, हम करवाएंगे इससे अपनी डिप्रेशन को दूर करेंगे, आप हंसेंगे, इसके मजे लेंगे, इससे हर वो बेवकूफ़ चूतिया वायत सवाल पूछेंगे जो हम पूछ सकते हैं और देखते हैं कि उसका AI किस तरह से जवाब देता है। तो सबसे पहले chat gpt पर यहाँ पर हम कर लेते हैं लॉगिन। तो भैया chat gpt हमारे सामने खुल चुका है। अब इस AI से पूछेंगे हम अपने अतरंगी अतरंगी सवाल। तो सबसे पहले इसे पूछ लेते हैं कि भैया ये हिंदी में जवाब दे सकता है या नहीं। तो भाई साहब क्या तुम हिंदी में जवाब दे सकते हो? पूछते हैं क्या तुम हिंदी में जवाब दे सकते हो? ओके जी हाँ, मैं हिंदी में जवाब दे सकता हूं, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। तो अब क्योंकि chat gpt Hindi में भी जवाब दे सकता है तो भाई साहब इससे पूछते हैं मजेदार सवाल। सबसे पहले जो कम्युनिटी पोस्ट में मेरे को दो कमेंट आए उनको देख लेता हूं। तो पहला यहाँ पर है, पैंट में मूतने की आदत कैसे छोड़ें? ठीक है पूछते हैं भाई। It's Akshat gaming पूछ रहे हैं, P A N T pant में M U T N E मूतने की ए ए डी ए आदत के ए आई कैसे C H O D E N कैसे छोड़ें? एंटर देखते हैं।
पैंट में मूतना एक अस्वस्थ और अनुचित आदत है। इस आदत को छोड़ना महत्वपूर्ण है क्योंकि ये आपके स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक है और अन्य लोगों के लिए असामाजिक है। ओके भाई साहब, ठीक है, लिखता जा रहा है, खूब टिप्स दे रहा है भाई साहब। यदि आप पैंट में मूतने की आदत को छोड़ने में सफल हो जाते हैं तो आपका स्वास्थ्य और समाज के लिए बहुत फायदा होगा। ठीक है, यहाँ पर टोटल इसने छह टिप्स दिए हैं, स्क्रीनशॉट लेके पढ़ लेना ये क्या जवाब दे रहा है। मैं यहाँ पर पहला पढ़ देता हूँ, ध्यान देखिए आपका पेशाब करने का समय हो और तुरंत टॉयलेट जाएं। चलो ठीक है, तो वैसे अब डॉक्टर chat gpt ने यहाँ पर छह ऐसे पॉइंट दिए हैं जिससे आप मूतने की समस्या से समाधान पा सकते हैं, जिसमें यह है कि भाई साहब सबसे पहला तो आपको टॉयलेट लगते ही भग जाओ, रुको ही मत। और फिर यहाँ पर है तीसरा, नींबू पानी, नारियल पानी, दूध, चीज जैसी चीज़ों का सेवन करें। ये मतलब आ, इससे मतलब मूतने की इच्छा नहीं होती है, कमाल है। और व्यायाम और योगा करने से शरीर को उत्तेजित होने के लिए ज़रूरी ऊर्जा मिलती है, जिससे पेशाब की इच्छा नहीं होती है। <laughs> मतलब ये आपको मूतना नहीं है, इसके टिप्स दे रहा है। तो टोटल छह टिप्स हैं, आप स्क्रीन को पॉज करके देख लेना, मन में हंसी आया तो हंस लेना। अगला सवाल है दोस्तों यहाँ पर मेरे एक और दोस्त है उनका कि नोरा फतेही को अपनी गर्लफ्रेंड कैसे बनाएं, तो लिखते हैं Nora F A T E H I को ए पी एन आई अपनी G I R L F R I E N D K A I S C B A N A Y E N ठीक। तो देखते हैं क्या कहते हैं हमारे नोरा फतेही एक प्रसिद्ध अभिनेत्री और नर्तकी हैं। उन्होंने अप, <laughs> उन्हें अपनी गर्लफ्रेंड बनाने बनाना चाहते हैं तो उन्हें सबसे पहले ये समझना होगा कि किसी भी व्यक्ति को अपने वश में, <laughs> में कर पाना या उन्हें अपना बनाना सही नहीं है। भाई साहब वशीकरण गलत बात है, कहीं आप नींबू मिर्च ले जाके करवा दो कुछ। उसके बाद में टिप्स दे रहा है यहाँ पे भी अलग अलग हमारे ये अब मतलब गर्लफ्रेंड पटाने के तरीके बताए जा रहे हैं। <laughs> यार इतना लंबा चैट पढ़ूंगा तो यहाँ पर बहुत ही लंबा वीडियो हो जाएगा, पर मैं आपको <laughs> यहाँ पर कुछ बताता हूँ। सबसे पहले उससे सम्मान और उदार से त, उदार तरीके से बात करें। ये से वे मतलब इसकी हिंदी थोड़ी ऊपर नीचे हो जाती है। उन्हें अपनी खुद की आदतों, व्यवहार, विचारों के बारे में समझाने का मौका दें, समझने का मौका दें, ताकि आप उनकी पसंद नापसंद को जान सकें। समझ रहे हैं मुन्ना? उसके बाद में कम्युनिकेशन बहुत ज़रूरी है भैया, इसलिए उन्हें बात करते रहना और उनकी राय और विचारों को समझने, अपने जीवन के अनुभवों और उन, उसके जीवन के अनुभवों के बारे में बात करें।
मतलब भाई साहब इसके लिए नोरा से मिलना भी ज़रूरी है भाई, ठीक है। नीचे नीचे लाइन बढ़ते हैं।
ये टिप्स अगर सही तरीके से आपके मन में समझाएं तो आप एक एक खुशहाल रिश्ता बना सकते हैं, और आप समझ गए तो। लेकिन हमेशा याद रखें कि हर व्यक्ति अलग और अलग रिश्ता, हर व्यक्ति और हर रिश्ता भी अलग होता है, इसलिए अपनी जिंदगी और अनुभवों और रिश्तों के प्रति समर्पित रहें इतनी शुद्ध, और खुद को सही दिशा में बढ़ने के लिए प्रयास करते रहें।
धन्यवाद chat gpt बाबा की जय। अब दोस्तों ये दो मजेदार सवाल तो कमेंट बॉक्स में आए जो मैंने पूछ लिए। अब यहाँ पर अपने मन से कुछ भी पूछते हैं, जैसे कि कुछ जैसे अपन बोलते हैं ना, कटोरे पे कटोरा बेटा बाप से गोरे, इसका मतलब क्या होता है, देखते हैं AI ये बता पाता है या नहीं। तो के A T O R E कटोरे पे के A T O R A कटोरा बेटा बाप से भी गोरा। देखते हैं क्या बोलता है। मैं आपका मैसेज का मतलब समझ नहीं, नहीं पा रहा हूँ, क्या मुझे बता सकते हैं कि आपने क्या पूछा? अरे भाई साहब मैंने पूछा नहीं पूछा, इसका मतलब क्या था ये पूछना है। ठीक है, गोरा इसका मतलब क्या होता है इस पहेली का एक्चुअली। अब देखते हैं क्या जवाब देता है। कटोरे पे कटोरा बेटा बाप से भी गोरा एक हिंदी पहेली है। इसका अर्थ है कि इस पहेली में बताया गया वस्तु का स्वरूप या रहस्य क्या है। इस पहेली का सही उत्तर है क्या है? चंदा, मून। अबे क्या <laughs> भाई साहब क्या सस्ते नशे करके आ रहे हो AI साहब? देखो इसलिए कहते हैं AI पे भरोसा मत करो। तो दोस्तों ये था मेरा open AI chat gpt के साथ पहला कन्वर्सेशन, और किस तरीके से हमने इससे सवाल पूछे मज़ेदार, उनका इसने जवाब भी दिया। और इससे भी वाहियत, इससे भी घटिया खतरनाक क्या सवाल हो सकता है अगर आपके मन में है, अगर आपके मन में वो हरामियत है जो इससे, इससे उगलवा सके, तो मुझे कमेंट बॉक्स में आपके सवाल पूछिए ताकि हम इस सीरीज को थोड़ा लेकर आगे बढ़ें और, और भी इसको इंटरेस्टिंग बना सकें। तो यहाँ पर हम जानते हैं कि chat gpt काफ़ी कुछ कर सकता है एंड आप भी अपने जीवन में chat gpt का इस्तेमाल कर सकते हो स्क्रिप्ट बनाने के लिए। मैं तो ऐसे बोल रहा था कि पेन पेपर, लेकिन हाँ काफ़ी चीज़ों के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है, आप chat gpt का इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी मज़ेदार सवालों के लिए मैं हूं ना, मैं लूंगा chat gpt के मजे आपके साथ मिलकर। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बेधड़क होकर कोई भी सवाल पूछिए। I hope दोस्तों आपको ये वाला वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्कार।